हेलो इस्टुरेंट्स आज हम लोग हेल्स पर्मे पुसीद करेंगे इस पर्मे को आधार बुद समाविपातिक तब पर्मे नहीं कहा जाता है इस पर्मे करमसार यदि किसी दिरुट के एक पुझा कर समान कर अन्य दो मुझाओं को भिन भिन मिंदोफ पर पतिशेद करने के लिए एक रखार तीजी जाएं तो ये अन्य दो मुझाओं समाविपातिक हो जाती है इसको हम आईसे समझे ने है पर युए कर दिक रखा शका हिए ड कर exhaust कर दो डिंदों तख अन्य दो मुझा कर अन्य दो इस भुजा के समान तर कोई रहता कीची जा है, जो दोनों भुजां को दो इंगों कर काट नहीं हो तो यहां दो भाग में पढ़िया, एक भाग AD हो गया और एक भाग BD हो गया उसी तरह यह भुजा में एक भाग AE हो गया और एक भाग CE हो गया तो इसका और इसका अनुपात और इसका और इसका अनुपात इसका और इसका अनुपात गोनो अनुपात आपस 찌नी बेरभर होगा समान उपात और यानि कि काए उVideo मात्पन को अवक नियो Nagशogi पहाएkl और कुछन जोब हुए ये खुजब भी और ये खुजब और गोनों भागों पांग पाई आपसमें प्राब आपको अब हम लोग इस मोड़ने को सिर्थ करें एक त्रिवुष किसने हैं इस्वनाम दे लोगे हैं A, B, C पर्मे के हमसार कर रहा है कि एक सामांतर रेखा कुटी दे लिए इस मोड़ने को सिर्थ एक सामांतर रेखा और प्रीटर के ने सानाम दे लिए E अब लोग सबसे पहले गिवन लिखेंगे को बिखेंगे फिर उन्हें किसी में D, E पारलल है कि मैंनी सामांतर दे इसके B, C, D, E अब हम लोगों को प्रूप करना है तो प्रूप इसका और इसका उपार यानी 80 पटा D बराबर होगा 80 पटा C इसको प्रूप करने के लिए हमको तिर्गुष का छेतरफल को उप्योग करना पड़ाएग तिर्गुष का छेतरफल निकालने के लिए लॉप डालना पड़ेगा यानी कि यहां तो प्रूप करना पड़ेगा अपने जरूप और उसको कॉस्ट्रक्शन में लिए कॉस्ट्रक्शन में यहां से हम लॉप डाल देते हैं इसपे ब्न और यहां से लॉप डाल देते हैं यहां से लॉप डाल देते हैं इन लॉप इन खीचा पार्केट दिया गया है सीडी को और बीडी को मिलाया गया है आगे बढ़ने से टाइलेट हमने वो फोकुस्ट्रक्शन क्रिया करना पड़ेगा किसी भी देवुष का शेट्पल निकालने क्याती है यह सुतर हम उन्द्यापन है एक बढ़ता लूप पुड़ा लंड यह लंड अगर इस मुने में कीचा गया है तो यह लंड हो गया और मुस्ट कीचा गया है उसको अद्हार मना जाए और लंड कोई जरूरी नहीं है कि तिर उसके भी जरूँए लंड कि उसके बहार जोड़ेगा यहा से लंड आना हो तिर आई प्रियां अजम सिरूज के है बातत होगा और आधार इसको बना जाए अब अवर्ण करते है यहा से लंड करें सिरूज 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 A D E तो आई लेक्ट लोगता है बटा नीचे एक टिपूर गोंगा हैं B, B, C A, B, E यानि किसी टिपूर का से रफ हाफ इसका बेस हो गया है बेस के लिएकर D करें बुना इसको लब हो गया है E, N बड़ा इसके अरिया B, D, E का अरिया हम देख सकते हैं कि ये लब बाहर है उसके बाहर है B, D, E ये ते बुझे है लब बाहर है लब कौन है? E, N है और बेस तब इसको मानेंगे किसको B, D हो गया हाफ इन्टू बेस बेस हो गया B, D इन्टू लब लब हो गया आपका E, N इसकार हाफ से हाफ कैंसे हो गया E, N से E, N कैंसे तो हमें प्रांस हुआ A, D, D अपन A, D, D इन्टू बेस बाहर A, D बाहर है इसको में प्रांस है A, D, E अपन अभी से चेड़े A, D, D, E एक बटा दो गुनाद अब देखेंगे कि इसको अजाएगा एक को लॉम हो जाएगा हमारा डीन एक बटा दो गुनादा गुना लॉम आपका होगा डीन बटा अब इसके जलेंगे के दिया से डीन अब पिसे द्यायर के के बाहर गुटे valeur अब पिसे डियन को लह मनेंगे तो आधार हो जाएगा डीन सबस्के दिया एक पुटा दो गुना अधार एडिया इडियू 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 बराबर एडियू बट्टा सी इडियू इकोईशन के तू इडियू अब नूटे हैंके नाइंथ क्लास में हम लोगने पढ़ा है कि अधर समान अर्भार और एकोई समांतर रेखाओं के बीच जो तिर्बुल स्थिट होते हैं कि असे लिखा जाए कि एक ये तिर्बुल है और इडियू इडियू ये लेखा है इस लेखा कि बैदलो जह समांतर है और ये गुद्ध बंगा है कि उन्हों का अधार स्यम है कि इडियू तो समान अधार और एकरी समांतर रेखाओं के इसकित समान अधार और येकरी समानतर रेखाओं की इतने भी तिर्बुल पने के समता ये रिया जयम देख सकते हैं D, E और B, C पहले से पहले से पादल है उससी तरह ये अहाँ D, E, B, C पहले से पादल हो दाए है और एक त्रिव निसम बना है, BDE, यान को सम्हाने कहा ने दिलिया, उसका अजार BDE है, और वो इस parallel line पेस्टीफ है, गुज़वा त्रिवन लोह ने लिया है CDE, CDE, उसका भी अजार BDE है, और वो फी उसी parallel line पेस्टीफ है, इसलिए इस प्रतार भुभा सकते हैं, कि एरिया DDE क्योंकि समान अधार और एक भरी समानतर रेखाओं के भी चिस्ति पिभुजों के चेटर को परापर होते हैं इस बात कौन लिखेंगे? क्योंकि समान अधार पॉस्कुर्णों के भी जैसा कि हमने आपको बताया है कि समान अधार हो एक के समानतर रेखाओं के भी चिस्ति स्यूजों के चेटर को फरार परापर तो है भूज़िए और आपर होगा इरिया सिविवियू को उसरे क्या इंदार फोज़िए टोज़िए ओम देखते हैं equation 1 हम वापस ही दरते है, equation 1 हमार अध्रा area ADE, बड़ता area BDE, बड़ाबर AD upon BD. की तुलना करते हैं, हम देखते हैं, यह equation 1 है, equation 2 है, equation 3, equation 3 में हम लोगों करता कि BDE और CDE का area बराबर होता है, यहां कि CDE है और यहां पर BDE है, वोनों के area बराबर होता है, बराबर होता है, तो हम BDE के जड़ा तक CDE भी लिख सकते हैं, या CDE के जड़ा तक BDE भी लिख सकते हैं, तो अगर हम CDE के जड़ा पर BDE लिखते हैं, तो यह और यह बिल्कुल सेम होगा, तो यह बिल्कुल सेम होगा, यह बिल्कुल सेम होगा, यह बिल्कुल सेम होगा, यह यह बिल्कुल से तीन से RHS, RHS के बराबर होगा यही एक बटा भी बराबर होगा एक बटा से लिए और यह आपको प्रूब होगे यह प्रूब रहना है आसा करते हैं कि आप लोग को यह शिवराब समझ वाया होगा अगर कोई डाउट हो प्रूब होगा मैं प्रूब से